हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, इस वीडियो को शुरू करूं उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करनी है। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी नहीं बोलूँगा, ना ही इस वीडियो को लाइक करने के लिए बोलूँगा। आपकी मर्जी, लाइक करो या फिर चैनल को अनसब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो, आपकी मर्जी। आप लोगों से बस इतनी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने आप को वैक्सीनेट कराएं और अपने आसपास के लोग जो वैक्सीन नहीं ले सकते हैं, ऑनलाइन स्लॉट को बुक नहीं कर सकते हैं, उनके लिए आप प्लीज़ स्लॉट बुक करें और समाज में एक अच्छे नागरिक होने का हक अदा करें। तो चलिए बढ़ेंगे आगे इस वीडियो की ओर। और यहाँ से देखिए, DSSSB ने एक नई नोटिफिकेशन जारी कर दी है और अभी तुरंत ये नोटिफिकेशन जारी की गई है। आपको पता ही है आज 7/6/2021 है और नई नोटिफिकेशन जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि जो EXAM DATE है वह होगा 25, 28, 29 और 30 जून को। एग्ज़ाम एक्चुअली पोस्टपोन कर दिया गया था, पीजीटी का एग्ज़ाम, उसे फिर से रिशेड्यूल कर दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से देखो फ्राइडे की जो डेट है उसमें आपको पीजीटी सोशलॉजी में मेल टीचर की, पीजीटी सोशलॉजी फीमेल टीचर की रिक्रूटमेंट आपको जो एग्ज़ाम है वो देखने को मिलेगी 25/6/2021 को। और 28 को एग्ज़ाम जो होगा वो हिस्ट्री का होगा और कॉमर्स का होगा। मेल फीमेल आप देखते जाना, बगल में लिखा हुआ है। और 29 तारीख को फिर पीजीटी फिजिक्स फीमेल की, पीजीटी फिजिकल एजुकेशन मेल की, पीजीटी फिजिकल एजुकेशन फीमेल की। और 30 को एग्ज़ाम जो होगा वह होगा पीजीटी इंग्लिश फीमेल के लिए और फिर पीजीटी इंग्लिश फीमेल के लिए। एक्चुअली इन्हें दो शेड्यूल में बांटा गया है। याद रखिए, आपको एडमिट कार्ड फिर से डाउनलोड कर लेना है। पुराने एडमिट कार्ड किसी काम के नहीं हैं, वो इनवैलिड हो चुके हैं। नए एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है आपको। और यहाँ पे एक एडवाइजरी भी जारी की गई है जिसे आप पढ़ सकते हो कोविड प्रोटोकॉल को लेकर। आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हो या Telegram channel पे मैं इसकी लिंक आपको अपलोड अपलोड कर दूंगा इस पीडीएफ को, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को अवेल कर सकते हो। Telegram channel को ज्वाइन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और नीचे कमेंट सेक्शन में भी दिया गया है। एक और बात मैं समरी कर दूं, जो लोग टीजीटी और पीआरटी की तैयारी कर रहे हैं DSSSB की या ईएमआरएस की, तो वो प्रीवियस ईयर पेपर ले सकते हैं। इस ईमेल एड्रेस पे आपको मेल कर लेना है। ईमेल एड्रेस है your Mithun Singh at the rate Gmail dot com. और अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हो तो you can follow me there at the rate I Mithun Singh. अगर आप ट्विटर पे हो तो भी मुझे फॉलो कर सकते हो at the rate I Mithun Singh. वहाँ पे आप मुझे डीएम करके यानी कि पर्सनल मैसेज भेज करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। एक और बात, अगर आप मेल करते हो तो प्लीज़ अपना मोबाइल नंबर मेंशन जरूर कर दें ताकि आपसे कांटेक्ट बनाया जा सके। तो फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing.